What I used to, yeah.
अच्छा, इन दोनों के लिए मैं थोड़ा आपको समझा देता हूँ, आपको समझना है, अच्छे से समझना है। तो is gut the root of all problem? So when you say this English word gut the root of all problem, maybe say you do not justify what our ancestors used to say. जो हमारे पूर्वज कहते थे ना, आप जस्टिफाई नहीं कर रहे। ये अंग्रेजी वर्ड में ना बहुत ज्यादा चीजों को डेप्थ में देखने की काबिलियत नहीं है, ठीक है ना। तो हमारे पूर्वज कहते थे जठर, जठर से शुरुआत होती है हर बीमारी की। Now what is जठर? It is a certain strength also, it is gut also, it is absorption also, it is assimilation also, it is जठराग्नि also, the energy. तो जठर जब कहते हैं ना, तो it encompasses lot of things, but yes that is the central factory of your body. तो केवल गट बोल के ना, we are not justifying what is the right, uh, uh, connotation of that word. तो जठर बोलिए, जठर, यस जठर। नाउ गट बोलेंगे तो केवल आपको गट बैक्टीरिया, गट माइक्रोबायोटा ऐसे ही दिखाई देगा। नहीं नहीं, जठर, इट इज बेसिकली जठर। तो उसमें गट भी आ जाता है, उसके अंदर आपके स्टमक भी, लिवर भी आता है, पैनक्रियाज भी आते हैं उसके अंदर, व्हेन वी से जठर। तो हाँ, ये ऐसा है। नाउ द सेकेंड थिंग, आपके शरीर में आप कोई भी खतरनाक चीज डालते हो तो शरीर अपने को बचाने की कोशिश करेगा कि नहीं करेगा? आपके घर में एक रिस्क आ जाता है, कोई गुंडा आ जाता है, तो आप अपने को बचाएँगे, दरवाजे खिड़की बंद करेंगे, अपने को बचाने की कोशिश करेंगे। ये बचाने की कोशिश जब शरीर करता है तो एक फॉर्म में करता है, उसे कहते हैं एड्रिनल ओवर एक्टिविटी। ठीक है, इसको जरा ध्यान से समझिए, एड्रिनल ओवर एक्टिविटी ये हमारे शरीर का बचाने का पूरा का पूरा तंत्र है, सिस्टम है। ये एड्रिनल एक्टिविटी से एड्रेनलिन हार्मोन या इस तरीके के कॉम्प्लेक्सेस निकलते हैं। ये किडनी के ऊपर छोटे-छोटे एड्रिनल ग्लैंड्स होते हैं, वो अगर एक्टिव होता है तो इसका मतलब आपके शरीर में खतरा है और शरीर बचाने की कोशिश कर रहा है। तो ये जो हार्मोन्स निकालता है, इसमें, इसमें आपके पास में एक्चुअली क्या आ जाता है? एनर्जी पहली चीज, और एक्शन की कैपेबिलिटी, ये दो चीज बढ़ा दिया। यानी शेर आ गया तो या तो लड़ो या तो भागो, दोनों के लिए एनर्जी चाहिए और स्ट्रेंथ के अंदर एक्टिविटी करने की एबिलिटी चाहिए, यानी शरीर के अंदर प्रेशर चाहिए।
शुगर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा और हार्ट ज्यादा काम करने की कोशिश करेगा नॉर्मल कैपेसिटी से। इसको हम एंजाइटी अटैक भी कहते हैं या एंजाइटी भी कहते हैं। जब ये होगा तो आपके शरीर के अंदर खतरा क्या है? पहली बात तो ये समझो, <laughs> खतरा आ गया, एड्रिनल ओवर एक्टिविटी होगी, एंजाइटी होगा, इम्यून ऊपर आ जाएगा। तो खतरा क्या है ये तो समझो पहले। तो अगर पेट्रोल की गाड़ी में डीजल डालेंगे तो खतरा आएगा इंजन को। पेट्रोल की गाड़ी में डीजल डालोगे तो इंजन खराब हो जाएगा। आपका शरीर केमिकल के लिए डिजाइन नहीं हुआ, आप केमिकल डालोगे तो खतरा आएगा इसको, जो आप बचपन से कर रहे हैं। एक दो साल का बच्चा इम्यूनाइजेशन वैक्सीनेशन के नाम पे क्या-क्या डाल रहे हो और दुनिया में कोई बीमारी कम नहीं हो रही, सब बढ़ रही है। सौ साल में एक डायबिटीज ठीक नहीं हुआ, ब्लड प्रेशर का मरीज ठीक नहीं हुआ, ARTHRITIS ठीक नहीं हुआ, रूमेटाइड ठीक नहीं हुआ, auto immune disorder ठीक नहीं हुआ, न्यूरोपैथी ठीक नहीं हुआ, सौ साल में नहीं हुआ। आप ड्रीम कर रहे हो कि अगले सौ साल में हो जाए शायद इसी तरीके से। If you are going in a wrong path you will never reach your destination. तो अगर मेडिसिन डाल रहे हो तो शरीर खतरे में आ रहा है, auto immune disorder इसलिए बढ़ रहा है। तो केमिकल्स डाल के आप अपने शरीर को ठीक कर दोगे, ये कॉमन सेंस हमारे अंदर नहीं है शायद। पेट्रोल की गाड़ी में डीजल नहीं डालना इतना कॉमन सेंस है, इसके अंदर केमिकल नहीं डालना इतना कॉमन सेंस नहीं है। क्यों? क्योंकि शरीर खराब होता है ना तो रिकवर कर लेता अपने आप को, और आप उस रिकवरी का क्रेडिट किसको देते हो? मेडिसिन को। कमाल की बात है। अगर आप दवाई नहीं खाएँगे, अब फ्लू होता है ना, वायरल होता है ना आपको, कि सबको हुआ होगा, कोरोना हुआ होगा, वायरल हुआ होगा, अगर दवाई खाओगे तो एक हफ्ते में ठीक होंगे, अगर दवाई नहीं खाएँगे तो पांच दिन में ठीक होंगे। मगर आपको दवाई खा के एक हफ्ते में ठीक करना है अपने आप को, और दोनों ही शरीर ने ठीक किया, दवाई ने नहीं किया, क्योंकि दवाई होती नहीं किसी वायरस की। इनफैक्ट आप ये नहीं सोच पा रहे कि दवाई नहीं खाएँगे तो पांच दिन में ठीक हो जाएँगे, दवाई खाएँगे तो सात दिन में ठीक होंगे। तो दवाई आपको कभी ठीक करते नहीं, आज तक तो ठीक नहीं किया किसी को। वही मैं सौ साल में एक एविडेंस बता दो, कोई भी क्रॉनिक डिजीज का एक एविडेंस बता दो, एक इंसान बता दो जो ठीक हुआ। ब्लड प्रेशर से कौन ठीक हुआ सौ साल में दवाई खाकर? मतलब आपको आँखें खोलनी है कि नहीं खोलनी है? तो आपका शरीर तो खराब हो ही रहा है, कोई भी जिम्मेदारी लेगा नहीं इस बात की। दवाई खा के तो आप बीमार हुए हैं, ARTHRITIS हो रहा है आपको, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम, आपका पूरा का पूरा मेटाबॉलिज्म खराब क्यों हुआ है? क्योंकि आपने दवाइयां खाई। हर एक घर में रखी होंगी पैरासिटामोल, पेन किलर्स और पता नहीं क्या क्या, उल्टी की दवाई, दस्त की दवाई।
आप शरीर के साथ में बहुत छेड़छाड़ कर रहे हैं। This is not the way to live a life. बहुत ज़रूरी पड़े तभी मेडिसिन लेने की कोशिश करनी चाहिए। ज़्यादातर टाइम तो आपका शरीर हैंडल कर लेता है, हर चीज़ को हैंडल कर लेता है। तो ये कॉमन सेंस कब आने वाला है? ये इसलिए नहीं आ रहा है हमारे अंदर क्योंकि ये पर्दा बहुत गहरा है। बचपन से आपको कुछ सिखाया जा रहा है। ये ऐसा ही है जैसे आपको हिप्नोटाइज कर दिया गया है। आप इतना भी नहीं देख पा रहे कि जिसको जेनेटिक डिजीज बोल रहे हैं वो आपकी तीसरी पीढ़ी, तीन जनरेशन पीछे चला, उनको नहीं था, तो ये जेनेटिक कैसे हो गया? या तो आप किसी दूसरे ग्रह से आए हुए हैं, या तो आप किसी दूसरे ग्रह से आए हुए हैं, आप तो अपने पूर्वजों की संतान नहीं है, नहीं तो उनको तो ये बीमारी नहीं थी। तो बहुत सारी चीजें हैं जिसके लिए आपको आँखें खोलनी पड़ेंगी अपनी। तो कम से कम ये जो लाइफस्टाइल हमने बदल दिया, शरीर के स्ट्रेंथ फैक्टर को कमजोर कर दिया, इसको आज ज्यादा एक्सरसाइज करोगे तो हार्ट अटैक आ जाएगा। तो ऑर्गन को मजबूत कीजिए, बैठे बैठे कीजिए, पहले कुंभक करके अपने आप को स्ट्रांग करो। एनर्जी लेवल फर्स्ट दिन से बढ़ना शुरू हो जाएगा।
ओके।
फर्स्ट डे से आपके एनर्जी लेवल्स बढ़ जाएँगे, आपको स्ट्रेंथ फील होगा, एंजाइटी एकदम से गायब हो जाएगी। मगर एंजाइटी गायब होने में एक दो महीना नहीं लगेगा, कम से कम छह महीना। मगर अभी जो आप ट्रीटमेंट कर रहे हो उससे जिंदगी भर नहीं जाएगा और खराब हो जाएगी स्थिति। तो आपको क्या चूज करना है ये आपको देखना है, कौन सी सुरंग में घुसना है, बंद सुरंग में घुसेंगे या खुली सुरंग में घुसेंगे, ये आपको देखना है। क्योंकि अगर आप छह महीने में ठीक हुए, साल में भी ठीक हो गए, दो साल में, तीन साल में भी ठीक हो गए, तो भी इससे बढ़िया डील कुछ भी नहीं है। क्योंकि जो दवाई खा के आप ठीक होने की कोशिश कर रहे हैं उससे आप खराब से खराब होने लग जाएँगे। तीन साल में तो आपकी हालत बद से बदतर हो जाएगी। स्टेरॉइड पे आ जाएँगे, स्टेरॉइड आपको आपका सर्वनाश कर देगा। कम से कम जिन्होंने ये ट्रीटमेंट उस तरीके से लिया है दवाइयों से, उनका एक्सपीरियंस तो देखिए, उनसे पूछिए जाके क्या हालत है। तो ऑप्शन नहीं है आपके पास, आप शरीर को ठीक करो, इसका टॉलरेंस बढ़ाओ, दर्द की दवाई कम हो जाएगी, इसका मेटाबॉलिज्म बढ़ाओ, रीजनरेशन होगा, टाइम जो भी लगे, टाइम जो भी लगे आप ठीक हो जाएँगे, आपकी लाइफ अच्छी हो जाएगी, मन में खुशी होगी, बहुत कुछ करने की इच्छा होगी, डर भय सब चला जाएगा, एंजाइटी एंजाइटी ऐसे चली जाएगी जैसे गधे के सर से सींग।
नींद नहीं आ रही है, नींद आने लग जाएगी। तो ऑप्शन नहीं है, अपने शरीर को ठीक कीजिए, ये शरीर ही आपको ठीक करेगा और कोई ठीक नहीं कर सकता। चाहे कितने ही अंग्रेजी बोल लीजिए, अंग्रेजी के शब्द बोल लो, मेडिकल शब्द बोल लो, आप ठीक नहीं होने वाले हैं। साफ बोल रहा हूं, सौ साल में कोई ठीक नहीं हुआ। आंखें खोलना पड़ेगा, मगर आपका शरीर आपको ठीक कर सकता है। इसको इंप्रूव कीजिए, सपोर्ट कीजिए, कुंभक से इसके स्ट्रेंथ फैक्टर्स बढ़ाइए, उसका मेटाबॉलिज्म बढ़ाइए, इम्यून रिस्पॉन्स को बैलेंस आउट करें, रीजनरेशन बढ़ाएं, स्केलेटल स्ट्रेंथ बढ़ाएं, है ना, मसल का स्ट्रेंथ बढ़ाएं। ये देखेंगे आपकी लाइफ बहुत सुंदर अच्छी हो जाएगी और आप निकल जाएंगे इससे।